सब्सक्राइब एलो एक विडियो में हम डिसक्स करेंगे कि अगर आपकी ओनलाइन फॉर्म फोर्म फिल करते हैं उसके लिए पता है आपको जो पर्टिकलर फोटो और जाप का सिगनेठेर होते हैं उसकी पर्टिकलर डिमेंशन सोती है उसका एक साइज होता है अगर हम बात करें फोटो की तो उसका जो size होता है that one is from 2250 kb के बीच में और जो signature होते हैं वो होते हैं 10 to 20 के बीच में तो यहां पर देखें मैंने एक particular image और यहां पर signature पहले से रख रखे हैं और जो photo का size है यहां पर देखें 78 plus kb का size है और जो signature है उसका size है 40 plus का size तो इसको हम कैसे convert करेंगे तो उसके लिए हम जो software use करेंगे that one is powerpoint तो उसके लिए यहां तो आप window r4 run कर दीजे यहां पर fill कर दीजे powerpoint यहां search bar में चले जाए वहां पर fill कर दीजे powerpoint तो फिलाल मैंने इसको पहले इस open किया है तो कुछ ऐसा interface होगा इसका तो आप क्या करेंगे यहां पर layout में जाकर यहां से black slide ले लेंगे blank slide ना भी लेंकि problem नहीं है उसे में भी work हो जाएगा लेकिन इससे थोड़ी से clarity हो जाती है user को तो यहां पर हमें पिच्चर चाहिए तो सबसे पहले हम लेते हैं candidate की photo तो आप insert में जाएंगे यहां पर picture में जाएंगे ना आपकी picture यहां पर available as particular location को choose कर ले यह photo है तो उसका मैं यहां पर choose कर लेता हूँ तो इसका size थोड़ा सा मैं set कर लेता हूँ थोड़ी सी photo को मैं crop कर लेता हूँ size से देखिए यह extra आ रहा है तो यहां पर देखिए format में crop आ रहा है so unwanted portion को आप यहां से remove कर दीजिए तो यहां पर देखिए side black रहे गया तो आप क्या करेंगे इसको double click करके all side black ले लीजिए तो यहां पर देखिए all side black आगी now मैं बात कर रहा था dimensions की तो इसको select करके यहां पर format में जाकर जैसे photo मुझे था यह 3.5 इसका particular चाहिए height और which चाहिए 4.5 तो मैंने यह set कर दी तो उसको मैंने यहां से right click किया और यहां से देखिए right click करके save as picture आया तो मैंने इसका नाम दिया picture और desktop पर save कर लिया और यहां से save कर लिया now जब मैंने save किया इसको minimize करता हूँ तो यहां पर देखे picture convert होगे इसका size देखते हैं कितना हो गया तो यहां पर देख सकते हैं इसका size अभी तक भी 2KB मेरा यहां पर increase है तो इस photo को मैं delete कर देता हूँ तो देखे यहां पर इसका size है जब मैंने उसकी dimension little bit आगे विशे की तो size देखी यहां पर 42.1 KB आ गया मिन्टू से 20 से 50 KB के बीच में मेरा size आ रहा है तो यह तो हो गया हमारा photo अग बात करते हैं signature की so इस photo को मैं यहां से erase कर देता हूँ delete कर देता हूँ तो insert पर जाएंगे यहां से आप photo में जाएए picture में जाएए तो यहां से मैं signature choose कर लेता हूँ तो तो थोड़ा सा छोटा कर लेता हूँ यहां से अपने recording आप उसको set कर लीजिए थोड़ा डार करना है तो इसको select करके आप यहां से brightness वहरा little bit set कर सकते हैं नहीं भी करना हूँ कि problem नहीं ऐसे भी चलेगा so अगर आप इसकी particular height width देना चाहते हैं तो format यहां पर height width दे सकते हैं ना भी दें कि प्रॉलम नहीं है ऐसे भी आपकी photo set हो जाती है मैंने काफी ज़्यादा इसको set के online form fill करता हूँ तो ऐसे को problem नहीं आती है आपकी photo जैसी आपको चाहिए बैसे इस दिस्प्ले हो जाती है तो इसको भी मुझे size इसका ड्यूस करना इसको भी मैं यहां से little bit size set कर लेता हूँ और right click करके इसको save as picture करता हूँ और यहां पर मैं इसका नाम देता हूँ sign और desktop है मेरी पहले से selection है जो मेरी storage की जिसको particular मैंने file को store करना है इसको मैं save कर देता हूँ so मैंने desktop पर file को save कर दिया store कर दिया तो यहां पर देखे इसका जो size है 11.6 आ रहा है तब देखे यह तो है जो मैंने बाद में conversion की है अब देखे जो पहले मेरी photo थी उसका size है 78.3 और जो मैंने convert की उसका size देखे आ रहा है 42.1 में तू से 2250 kb के बीच में और signature देखे signature का यहां size है 40 मुझे यहां चाहिए था size 10 to 20 kb के बीच में तो देखे जो मैंने उसके नीचे photo convert की है तो उसका size हम देखते है उसका size देखी है 11.6 आ रहा है तो ऐसे आप कोई भी particular form वगरा फिल करने के लिए ऐसे आप particular किसी अपनी photo का और signature का जो size है वो रियूज कर सकते हैं अगर आपने dimensions वहरा देनी हैं वह ने आपको बता दिया कि आप particular जब particular आप signature या फोटो को select करेंगे यहां से height width था आप देख सकते हैं ना भी दीजिए जो आपका particular आप जैसा size वहरा चाहते हैं उसके recording set कर सकते हैं सो फ्रेंड यह process करके देखिए if you face any problem comment box में comment कीजिए और साथ के साथ हमारी इस वीडियो को अपने friends के साथ और other candidates के साथ भी use share करिए so that उनको particular पता लग सके कि अगर अपनोंने कोई form fill करना है तो अपने end से वह कैसे photo का और particular signature का size reduce कर सके हैं so thank you friends for watching this video